हेलो फैंट्स मैं रंजीत जीए साथ तक मैं आपका स्वागत करता हूं दस्तों 66 में बीपीएसी सीडी पीयो ऑडिटर एयो बीएससी और बिहार के अन एकजाम को ध्यान में रखते हुए बिहार समान ग्यान के अंत्रगर जो सब्सक्राइब कर देखे अगर पहला वीडियो आपने नहीं देखा है तो डैफनी टूप से देखिए उस सीरीज के आगे के प्रसनों को मैं इसमें लेकर आया हूं तो सबसे पहला जो 32 प्रसन है उसमें मैंने 31 प्रसन तक किया था अब इसमें 32 प्रसन से सुरू हो रहा है तो 32 प्रसन है प्रचीन भारत में समराजवाद की शुरूआत और विकास का सरे किशे दिया जाता है ठीक है प्रचीन भारत में समराजवाद की शुरुआत और विकास का स्रेकिशे दिया जाता है तो दोस्तों पहचीन भारत में समराजवाद varias की शुरुआत मगत से ठीक है तो मगत इसका सही जवाब हो जाएगा तो यह सबसे पहला राजवन्स कौन था तो यह सबसे पहला राजवन्स था जिसके बारे में आप लोग अच्छी तरह जानते हैं महाभारत में जरा संग का नाम आपनों ने सुना होगा जरा संग के बिर्धत वन्स से संभनस था जो मगत का जो वास्त्विक संसापक है वो हर्यक वंस के बिम्बिशार से माना जाता है ठीक है तो इसका सही जवाब हो जाएगा आप्शन सी बिम्बिशार नेक्ट प्रसन है बिम्बिशार एवं अजात सत्रू का शमंद किस वंस से है तो अभी अभी हमने बता भी दिया है पिछले कुस्टन में कि बिम्बिशार और अजात सत्रू का शमंद किस वंस से है तो वो दोस्तो है कौन सा हर्यक वंस हर्यक वंस से समंधित है बिंबिशार और अजाद सत्रू नेक्ष प्रस्ट है राजगीर में दुर्ग एवंग अस्तूप के असापना किशने की तो राजगीर में दुर्ग एवंग अस्तूप के असापना अजाद सत्रू के द्वारा किया गया और अजाद सत्रू का शमंद किस वंस से है यह मैंने पिछले वीडियो में पिछले कुस्टन में बताया है वो है हर्यक वन्स ठीक है हर्यक वन्स इनका शंबंध है नेक्ट परसन है बज्जी संग के लिक्ष्वियों को पराजित करने वाला प्रथम मगत सासक कौन था तो बज्जी संग आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि बज्जी क्या था कई छोटे छोटे राजियों का एक संग था और बज्जी के बारे में आप लोग जानते हैं कि इसका एक संग था लिक्ष्वी ठीक है लिक्ष्वी और इस लिक्ष्वी के बारे में भी आप लोग अच्छी तरह जानते हैं और बज्जी जो संग था वो गंतां तरात्मक विवस्था पर अधारित था जो अच्छी तरह आप लोग जानते हैं तो बज़ी संग को के लिक्षवियों को मतलब बज़ी संग के अंदर लिक्षवी क्या था एक छोटा सा राज्य था उसको पराजिट करने वाले मगत सासक कौन थे तो उसको प्राजित करने वाले अजाद सत्रू ही थे ठीक है तो आप संटी से ही जबाब हो जाएगा नेक्स्ट है अजाद सत्रू के साथ प्रेम संबंद के लिए चर्चित नर्तकी अमरपाली कहां की थी अजाद सत्रू के साथ इनके संबंद को जोरे जात नेक्स्ट है प्रथम मगत समराज का उतकर्स किस सताबदी में हुआ उतलब मगत जो है उस समराज के रूप में कब से उतकर्स इसका हुआ किस सताबदी में हुआ ये बताना है आपको तो इसका सही जवाब हो जाएगा छठी सताबदी इस्विपुर्व जिसमें महा जनपदो कावर्नन किया गया है आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि छठी सताबदी सुप्रमे महा जनपद कावर्नन है और इसी महा जनपद में से एक बरा महा जनपद और सक्तिसाली महा जनपद कौन था मगत था नेक्स्ट है चालिसमा प्रसन है पाटली पुतर नगर के इस्थापना कि स्वाशक के दौरा किया गया है यहाँ प्रसन कई बार आपके बीप grief सी से लेकर बिहार के कई exam मिंपूछे गया है तो पाटली पूतर के अस्थापना किसके दवारा किया था उदवरा इंक दौरा किया था ठीक है उदवरा जीइन के ह्यर्यक once का अंतिम सासक कौन था है यह था दोस्तो किस when बई का सता अस्था Gloria one के बाद मघथ पर किस वन्स की सता अस्थापित हुई तो रेक बोंस के बाद मगत पर जो सता स्थापित हुआ वो सिसुनाग वंस का हुआ ठीक है सिसुनाग वंस का हुआ सिसुनागों ने नागदसक की हत्या करने के बाद क्या किया कि हर्यक थी सिसुनाग वंस के असापना की सिसुनाग वंस के असापना किस ने की यह आप हमें कमेंट में जरूर बताए नइस्ट है मगज के किस सासक ने गृी ब्रज के अत्रिक्त बैसाली को भी अपनी राजधानी बनाया एकृत का मतलब हो गया राजगीर ठीक है तो ये किस आसक ने राजधानी था तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा और संगति का पूर्ञन का हम यृजन का है और कि किसके सासनकाल में हुआ है डीतिये बहुत संगती आप लोग पर्थम बहुत संगती के बारे में जानते हैं डेफिनिट रूप से आप हमें बताएंगे कि पर्थम बहुत संगती किसके सासनकाल में हुआ और कहां हुआ अभी हम बात करेंगे डीतिये बहुत संगती की तो डीत राद सत्रू के सासन काल में तो पहले बहुत संगति की अध्यक्षता जो है वो किया गया था सबा करीम के द्वारा डफनी टुप से आपको कमेंट में बताना पड़ेगा, आप कमेंट में हमें बताएं कि पर्थम बहुत संगती की अध्यक्षता किस ने की थी, नेक्ट परशन है, पर्थम बहुत संगती का आयोजन कहां और किस के सासन काल में हुआ है, तो यह मैंने पिछले वीडियोएं बत हुआ है चारसो तेरासी ऐस्वी पुद्व में हुआ है ठीक है चारसो तेरासी स्वी पुर्व में और दूति जएंगती इस्वी पूर्व में हुआ ठीक है तो इस प्रकार से आप सभी बहुत संगती को जान गया है नंद मुस्के संस्थापक कौन yht के संस्थापक कोनु और इसके अंतिम सासक आ जाएंगे घानानंद जिसको पराजित करके चंद्रगुप्त मौरे ने किसके सहयोग से चंद्रगुप्त मौरे ने इसे पराजित किया था ये हमें आप कमेंट में जरूर बताएंगे कि नंदवन्स के सासक घानानंद को किसके सहयोग से चंद्रगु ने किया था तो मगत समराज पर सासन करने वाले वैसे सासक का नाम बताना है जो कलिंग पर सबसे पहले विजय हासिल किया था यह पूरे इत्यास में चर्चित है लेकिन पहले असोक से पहले किस ने किया था यह सायद ही कोई लोग जानते होंगे तो वो थे महापदनन्द कौन 49 प्रसन है मगत समराज की कौन सा राजा सिकंदर के शमकालीन था सिकंदर के शमकालीन राजा कौन था तो वो था घनानंद कौन था घनानंद और यह मौरेवंस के अंतिम सासक भी था घनानंद और यही समकालीन था किसके सिकंदर के नेक्स्ट प्रस्ण है मौड़ समराज की अस्थापना कब और किसने की ये बताना है आपको दोस्तों मौड़ समराज की अस्थापना कि 320 इस्थी पुरुव में किया गया था चंद्गृप्त मौड़ के द्वारा ठेक है तो ऑप्सण डी इसका सही जवाब हो जाएगा चंद्गृप्त मौड़ ने इसके असापना की थी कब 320 इस्थी पुरुव में नेक्ट प्रस्ण है युनानी दूत मेगास्थनीच किसके समय में पाटली पुत्र आया था यह भी प्रस्ण आपसे कई बार पुछा गया है और मेगास्थनीच के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जिसे आप कमेंट में बताएंगे कि इनके द्वारा कौन सी पुस्तक ल आया था चंद्रगुप्त मौर्य के दर्वार में आया था अब कब आया था ये बताना है कि उन्दूत मेगास्थनीच पातली पुत्र कब आया था इसका सही जवाब हो जाएगा option B 315 इस्विपूर में मेगास्थनीच पार्टली पुत्र आया था तेरपनवा प्रसन है युनानी दूत मेगास्थनीच को पार्टली पुत्र चंदगृत मौरे के दरबार में किश्मे भेजा था मतलब यह किसका दूत बन के आया था यह बताना है आपको तो यह शलीवकस निकेटर के दूत बन के आया थे तो option C's का सही जवाब हो जाएगा शलीवकस निकेटर के दूत बन कर आया थे चववनवा प्रसन है चंदगृत मौरे को भारत का मुक्ती दाता यह प्रसन अभी तक दो तिन एज्जाम में पुछा जा चुका है और काफी महतोफुन प्रसन है चंदगृत मौरे को भारत का मुक्ती दाता क्यों कहा जाता है यह आपको बताना है तो चंदगृत मौरे ने ही सबसे पहले युनानियों को पराजित किया था ठीक है युनानियों को सेलिकस निकेटर थे उनको पराजित करके उन पर बहुत सारे सरतित हुप दिये थे तो यह था जो इसलिए इनको भारत का मुक्तिदाता के नाम से जाना जाता नेक्स परसेना वह सही तो मैंने अभी बताया आपको कि इंडिका जो वह किस नाम के द्वार लिखा गया है और इंडिका एसी पुस्तक है जिसमें पाटली पुत्र के प्रशासन के बारे में पूरे विस्तार से वर्नन किया गया है और इन्होंने बताया है कि पाटली पुत्र का प्रशासन जो है वो छो समीती करती थी ठीक है छो समीतियां करती थी और परतेक समीती में पांच सदस्य होते थे ठीक है पर सास्त्र में वहां के जो राजनितिक कतीविधियां है राजनितिक नितियां है उसके बारे में वर्णन किया गया है तो इसमें आपको नहीं होना है च्छापनवा प्रसन है नंद बंस के पस्चात मगत पर किस बंस ने सता स्थापित की तो आप लोग को मालूम है कि नंद बंस कि को पूर्नतर है विरिस्ट कर दिया किसके सहयझों से चानक ज Опे सिर्भ से या जिसको विश्ञुप्त भी कहते हैं चानक की अन्तिम साथ साफष को पराजित करके मौरियोंस के यसा नंद किया गया किसके द्वारा चंद कर दो मौर्ण के द्वारा तो छह पनुवा का एंसर हो जाएगा संतान्वा प्रस्ट है मौर एवंस के इतिहास को जानने का प्रमुख शूरोथ क्या है आपके पास option है अर्थसास, इंडिका, मुद्रारक्षस, तो अर्थसास में मौर्यबंस के राजनितिक गतिविधियों का वर्णन है, इंडिका में प्रसासन का वर्णन है, और मुद्रारक्षस में राजाओं के बारे में जनकारी दी गई है, तो इस प्रकार से इसका सही जव कि मौरेवंस की इतिहास को जानने का प्रमुक्स रोत कौन सा नहीं है तेक है मौरेवंस को जानने का यहां एक क्या है नहीं है तो इन में से मुदराराक्षस में अभी हमने चर्चा किया है इंडिका में है प्रयाग प्रसस्ति और जूनागड बच गया तो जूनागड अभिल से संबंधी था ठीक है गुप्त वन से संबंधी था और गुप्त वन्स के बारे में इसमें जनकारी दिया गया है तो इसका सही जबाब हो जाएगा आप्शन सी नेक्स्ट एप 59 परसन है कि मौरे वन्स के कि सासक के दरबार में आजीवक भविस्वक्ता पिंगल वत्स रहता ठीक है असोक एक महान राजा बनेगा इसका भविस्वानी किस ने किया था पिंगल वत्स नहीं किया था तो यह किस के दरबार में रहते थे तो यह जो है वो बिंदुसार के दरबार में रहते थे ठीक है तो आप्शन भी इसका सही जबाब हो जाएगा ठीक है पिंगल वत् संबंध किस अभी लेख में है तो यह तेरहवां सिला लेख है जिसमें असोक ने अपने परोसियों के संग मैत्री पुंद्र संबंध अस्थापिद करने का बात कहा है चर्चा किया है तो आपसंद सी इसका सही जवाब हो जाएगा नेक्स्ट एक सथमा प्रसन है कि असोक के सासनकाल में किस बौध संगती का आयोजन किया गया और कहां किया गया तो थोरा साम लोग पीछे चलते हैं पहला बौध संगती का आयोजन अजात सत्रू के शासनकाल में हुआ था कहां हुआ था राजगीर में दूसरा बहुत संगती वैशाली में हुआ ठीक है वैशाली में काला सोक के शासनकाल में में हुआ था तो तीसरा जो है तीसरा पुछा जा रहा है यहां तो तीसरा जो हुआ है वो पाटली पुत्र में हुआ है असोग के शासनकाल में ठीक है तो आप्सन सी सही जबाब हो जाएगा तीसरा बहुत संगती हुआ है ठीक है कहां हुआ है पाटली सोत में हुआ है और चौत्ः जो बहुत संगति हुआ है जमु कश्मर में हुआ है और这 किस शासन काल में हुआ यह आप हमको कमें में जरूर बताएं इस वर्स में किस तिर्तितिय बहुत संगतिक है यह दोbels renowned है ठीक है तो असोक के शासनकाल में तिरतिय बहुत संगती का आयोजन कद किया गया तो थोड़ा सा हम लोग पीछे चलते हैं पहला बहुत संगती का आयोजन हुआ था 483 इस्वी पूर्व में ठीक है दूसरे बहुत संगती का आयोजन 383 इस्वी पूर्व में लगभग 100 वर्सों के बाद और 33 बहुत संगती का आयोजन 251 इस्वी पूर्व में हुआ था तो इसका सही जवाब हो जाएगा तिरसेठमा प्रसन है कि असोग के शासनकाल में किस तिरतीय बहुत संगती का अध्यक्षता किस नहीं की थी ठीक है तिसरे बहुत संगती की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था तो तिसरे बहुत संगती का अध्यक्षता किया गया था असोग के शासनकाल में और इसकी किया गया था मोगली पुत्र तिस्य के द्वारा किसके द्वारा मोगली पुत्र तिस्य के द्वारा इसके अध्यक्सता किया गया था तो आप संडी सही जवाब हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है प्रस्ण असो का धम क्या है असो का धम यह कई बार प्रस्ण पूछा गया है द तो अप्शन कहाँ इस्थित था तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्षन बी सही जवाब हो जाएगा और रमर समराज के समय सिख्षा का प्रमुख के र को इसे था पाटली पूतर में तो इस प्रकार से आपने कुल प्रस्टों को देख लिया जो विहार के एंसेंट हिस्ट्री से जुरा हुआ है अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो डैफनी टूप से इस वीडियो को लाइक तो एक बनता ही है और सांसना दोस्तों के सांथ सेयर करना भी बनता ही है चुकि सेयर करेंगे ठीक है आज तक के नाम से दो ग्रूप है एक जुकि सस्वागक में कोई जोइन andar कर लिजिएगा वहां आपको इसका पीडियेर मिल जाएगा इस प्रकार से अगर अभी त्यारी के प्रती भी आप लोग डेडिकेटेड हैं तो आज के लिए तना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ